नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, बड़े ही लंबे समय से Muzaffarpur Junction से ये डिमांड रही है कि मुजफ्फरपुर से वाया हाजीपुर, पटना, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, कानपुर सेंट्रल के रास्ते एक ट्रेन दी जाए दिल्ली के लिए, जिससे उत्तर बिहार से पहली बार कनेक्टिविटी मिले दिल्ली की ऐसे रूट से जहां से जो यात्रा है वो मात्र 14 घंटे में संभव है। लेकिन दोस्तों, अभी हमारी रेलवे ने ऐसी ट्रेन नहीं दी है जिससे मुजफ्फरपुर से दिल्ली की जो यात्रा है वो 14 घंटे में कंप्लीट हो सके। लेकिन दोस्तों, पहली बार हमारी रेलवे ऐसी ट्रेन चलाने जा रही है वाया Muzaffarpur Junction होते हुए, जिसमें 14 घंटे में दिल्ली से मुजफ्फरपुर की यात्रा होगी। दोस्तों, कौन सी है ये ट्रेन, क्यों ये ट्रेन चलेगी और कब से चलेगी, आज के इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे डिटेल के साथ। दोस्तों, इस पर करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे ट्रेन की बात करें तो ये जो ट्रेन है ये कोई नई ट्रेन नहीं है, बल्कि एक रूट डाइवर्टेड ट्रेन है, जिस कारण से मुजफ्फरपुर से दिल्ली की जो यात्रा है वो 14 घंटे में हो पाएगी। यहाँ पे जो ट्रेन है यह है सीमांचल एक्सप्रेस, जिसका नंबर है one four one two four eight seven eight eight. दोस्तों, ये जो ट्रेन है ये चलने वाली है वाया समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, पाटलिपुत्रा, कानपुर सेंट्रल के रास्ते। यदि हम यहाँ पे रेलवे के नोटिफिकेशन की बात करें तो बरौनी जंक्शन पे प्री एन आई और एन आई के वर्क के कारण ये जो ट्रेन है यह खगड़िया के बाद बरौनी नहीं जाएगी, बल्कि समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, पाटलिपुत्रा के रास्ते चलेगी। जब ये ट्रेन पाँच पाँच से लेकर सात दिसंबर तक जोगबनी से खुलेगी तब ये ट्रेन इसी रूट से चलेगी। इसी के साथ साथ रिवर्स के रूट में भी, यानी कि पाँच से लेकर सात दिसंबर तक ही आनंद विहार से जब ये ट्रेन चलेगी तब ये ट्रेन वाया समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर होके चलेगी। और दोस्तों, इस ट्रेन की यदि हम यहाँ पे टाइमिंग की बात करें तो ये ट्रेन Muzaffarpur Junction पे अनुमानित सुबह के करीब साढ़े चार बजे पहुंचेगी और रात में करीब नौ बजे के आसपास ये ट्रेन पहुंच जाती है आनंद विहार टर्मिनल, जिस कारण से एक प्रकार से ये ट्रेन काफी कम समय में यात्रा कराने वाली है मुजफ्फरपुर से दिल्ली की। दोस्तों, इस ट्रेन को इस रूट से परमानेंटली चलाना चाहिए या नहीं, आप कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही मिलेंगे फिर वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।